ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फागुन माह में पड़ने वाली पूर्णिमा के बारे में। फागुन माह की पूर्णिमा बहुत ही भाग्यशाली दिन माना जाता है। वैसे तो सनातन धर्म में पूर्णिमा और अमावस्या तिथि का बेहद ही खास महत्व होता है। माह में एक बार आती है और अभी तो फागुन मास चल रहा है। इस माह में पड़ने वाली पूर्णिमा फागुन पूर्णिमा के नाम से जानी जाती है, जो कि बहुत ही विशेष होती है। इस दिन भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे फागुन माह में पड़ने वाली पूर्णिमा किस दिन हो रही है, 24, 25 या फिर 26 मार्च को। इसी के आधार पर हम अन्य जानकारियाँ भी जानेंगे, जैसे कि इस दिन किए जाने वाले विशेष उपाय क्या हैं, व्रत के नियम क्या हैं, किन प्रकार से हमें इस व्रत का नियम अनुष्ठान उठाना चाहिए और किन किन कार्यों को विशेष रूप से हमें करना चाहिए। आइए जानते हैं इसके बारे में। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। ज्योतिष शास्त्र में पूर्णिमा तिथि बहुत ही शुभ तिथियों में से एक मानी जाती है। साल 2024 में फागुन माह की पूर्णिमा 25 मार्च को हो रही है। फागुन मास की पूर्णिमा बहुत विशेष होती है क्योंकि इस दिन भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। कहते हैं जो भी भक्तगण इस दिन व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, भगवान श्री नारायण और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं, उन पर श्री हरि की कृपा की प्राप्ति होती है। लेकिन व्रत से जुड़े हुए कुछ नियम होते हैं जिन्हें पालन हमें जरूर करना चाहिए ताकि संपूर्ण फल की प्राप्ति हो। देखिए, पूर्णिमा का दिन है तो इस दिन भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी की तो पूजा होती ही है, साथ ही साथ इस दिन चंद्रमा की भी पूजा की जाती है। इस दिन भगवान श्री सत्यनारायण की पूजा की जाती है, सत्यनारायण स्वामी की कथा सुनी जाती है। यदि आप कथा नहीं सुन सकते हैं तो आप पढ़ भी सकते हैं, पढ़ना तो और भी ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन यदि पढ़ नहीं पाते हैं तो श्रवण जरूर करें। इसकी कथा भी हमारे इसी चैनल पे अपलोड कर दी जाएगी, इसलिए संपूर्ण लाभ को जरूर लें। हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन माह की पूर्णिमा 24 मार्च को ही दिन रविवार प्रातः काल नौ बजकर के चौवन मिनट पर आरंभ हो जाएगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन यानी कि 25 मार्च को दिन सोमवार दोपहर बारह बजकर के उनतीस मिनट पर होने वाली है। हम सभी जानते हैं हिंदू धर्म में भी जो व्रत त्योहार हमें सूर्योदय के साथ प्राप्त होते हैं, उन्हीं व्रत का हमें अनुष्ठान लेना होता है, उन्हीं व्रत का हमें नियम धारण करना होता है। और इस तरह से यदि हम देखते हैं तो उपवास या व्रत जो है वह 25 मार्च को रखा जाएगा।
दिन सोमवार रहेगा। सोमवार होने की वजह से चंद्रमा की पूजा तो और भी विशेष हो जाती है और इस दिन महादेव की भी पूजा की जाती है। पूर्णिमा पर पूजा करने से शुक्र देव प्रसन्न होते हैं और हम सभी जानते हैं जीवन में भोग, विलास, सुख संबंधी या फिर ऐश्वर्य वैभव से जुड़ी हुई जो भी सुविधा हम प्राप्त करते हैं वह शुक्र देव की प्रसन्नता के स्वरूप में ही प्राप्त करते हैं। यदि शुक्र ग्रह आपसे नाराज होते हैं या फिर आप पर उनका दुष्प्रभाव होता है, तब जीवन में आर्थिक संकट होते हैं, धन, वैभव, सुख, संपदा की कमी होती है। इसके अलावा बहुत ही आसान उपाय द्वारा आप जान सकते हैं कि शुक्र ग्रह आपके कुंडली में सही है या नहीं। यदि माता से आपके रिश्ते यानी कि जो संबंध है माता के साथ यदि वो सही नहीं होते हैं या फिर सासू माँ के साथ यदि संबंध सही नहीं होते हैं, तब ऐसे में माना जाता है कि शुक्र ग्रह आपका खराब है कुंडली में। इसलिए ऐसे में कुछ विशेष चीज़ों का दान भी करना चाहिए। वह भी जानेंगे कि शुक्र देव को प्रसन्न करने के लिए, शुक्र ग्रह की प्रसन्नता के लिए हमें किन किन चीज़ों का इस दिन दान करना चाहिए जिससे सभी प्रकार के सुख की प्राप्ति हो। हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन पूर्णिमा जो होती है, फागुन मास की शुक्ल पक्ष की सबसे आखिरी तिथि होती है, जो कि हिंदू वर्ष के अनुसार आखिरी आखिरी दिन मानी जाती है। फागुन पूर्णिमा के बाद से ही चैत्र मास का आरंभ हो जाता है और इसी दिन से हम सभी नववर्ष का भी आरंभ मानते हैं। चैत्र मास में नव दुर्गा की स्थापना की जाती है, दुर्गा माँ की पूजा की जाती है। फागुन पूर्णिमा को साल का सबसे भाग्यशाली दिन माना जाता है, क्योंकि इस दिन पूजन करने से सभी प्रकार के सुख संपदा की प्राप्ति होती है। पवित्र नदियों में स्नान करने से और भी अधिक लाभ की प्राप्ति होती है। यदि आपके घर के आसपास पवित्र नदियां हैं, तीर्थ स्थल के आसपास नदियां हैं, तो वहां पर स्नान जरूर करना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है माँ लक्ष्मी, चंद्र देवता, भगवान विष्णु जो होते हैं वह नदी के किनारे तट पर स्थित होते हैं, इसलिए ऐसा करना बहुत ही शुभ होता है। इस दिन नदियों में काला तिल भी प्रवाहित करना चाहिए, इससे पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। विधिवत इस दिन सुबह स्नान आदि करके घर में गंगा जल के छींटे लगाएं या फिर पवित्र नदियों के जो जल होते हैं उनके छींटे लगाने चाहिए। इसके बाद सबसे पहले सूर्य नारायण को जल समर्पित करना चाहिए। घर के मंदिर में घी का दीपक प्रज्वलित करें, अपने घर में रंगोली बनाएं। भगवान श्री हरि माता लक्ष्मी को इत्र के जल से स्नान कराना चाहिए, इत्र समर्पित करना चाहिए, पीले रंग के वस्त्र समर्पित करने चाहिए। बहुत अधिक इससे प्रसन्नता प्राप्त होती है।
अब घर के मंदिर में आप भोग के स्वरूप में इस दिन कुछ भी लगा सकते हैं। वैसे तो फागुन का माह चल रहा है, मालपुए या फिर खीर का भोग बहुत शुभ होता है, क्योंकि पूर्णिमा भी है तो पीले रंग के केसरी खीर का भी आप भोग लगा सकते हैं, पीले चावल और मीठे चावल का भोग लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से भोग लगाएं, धूप, दीप, अष्टगंध, पुष्प इत्यादि समर्पित करें। फिर पूर्णिमा की कथा अवश्य ही सुने, जिससे संपूर्ण प्रकार के फल की प्राप्ति होती है। प्रभु प्रसन्न होते हैं, माता लक्ष्मी भी इससे वैसे साधकों से प्रसन्न होती हैं, जिससे घर में इन नियमों का पालन किया जाता है। आंवले के वृक्ष की विशेष रूप से पूजा करें, क्योंकि इसमें भगवान श्री हरि और माँ लक्ष्मी का वास होता है। इस दिन कथा अवश्य सुने, जैसे पूर्णिमा की कथा अवश्य सुननी चाहिए, बहुत ही लाभ इससे आपको प्राप्त होगा। सत्यनारायण स्वामी की कथा सुननी चाहिए। आप चाहे तो इस दिन सत्यनारायण स्वामी की पूजा भी करवा सकते हैं या स्वयं भी कर सकते हैं। अब इस दिन आपको कुछ विशेष चीज़ों का दान भी करना चाहिए, जैसे कि सफ़ेद चीज़ों का, जो दूध होते हैं, चावल होते हैं, दही, सफ़ेद जो चमकीले वस्त्र होते हैं, उनका आप दान कर सकते हैं। इत्र दान इस दिन बहुत ही शुभ होता है। लेकिन हाँ, एक विशेष बात का ध्यान रखें कि संध्या काल के बाद बिल्कुल इन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। इस दिन सात्विक आहार को ग्रहण करना चाहिए, सात्विक विचारधारा को अपने मन में रखना चाहिए, किसी भी प्रकार के तामसिक विचारों को अपने अंदर नहीं पनपने देना चाहिए, क्रोध इत्यादि का त्याग करना चाहिए। रात्रि काल में चंद्रमा के दर्शन करके चंद्रमा को अर्घ्य जरूर देना चाहिए। चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए चांदी के लोटे का प्रयोग करें। यदि चांदी का लोटा ना हो तो आपके पास जो भी लोटा उपलब्ध हो उसमें दूध, गंगा जल या फिर जल और दूध को अच्छी तरह से मिक्स कर लें, उसमें थोड़ा सा शक्कर डालें, सफ़ेद पुष्प डालें और इससे चंद्रमा को अर्घ्य दें। चंद्रमा को धूप दीप अर्पण करें, उन्हें प्रणाम करें और सुखद जीवन की कामना करें। ऐसा करने से यह व्रत, यह फल आपको अत्यधिक प्राप्त होती है। इससे हजारों लाखों कोटि गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, यदि वीडियोस आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यही वह एक माध्यम है जिसके द्वारा हमें पता चलता है कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।